नमस्कार मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में शराब पीने की तिव्र एक्षा और लत्थ को छुराने की होमेपैथिक दवा के बारे में बताया जा रहा है वीडियो को पूरा अवस देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएं तो आ पीने की तिव्र इक्षा और लत्थ को छुराने की एक बहुत अच्छी दवा आती है जिसका नाम है क्वैर्कस ग्लैंडियम इस्पिरिटेस क्वैर्कस ग्लैंडियम इस्पिरिटेस एक बहुत ही कारगर दवाई है उन लोगों के लिए जो शराब अधिक पीते हैं और दवाई में ओक नामक फल का प्रियोग किया जाता है यह दवाई शराब पीने की आदद को छुराने में हमारी काफी मदद करती है शरीर पर क्वैर्कस ग्लैंडियम इस्पिरिटिस का कौन सा असर है मैं यह बता रहा हूँ जो लोग बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं एक समय के बाद उनका स्प्लिन अर्था तिल्ली और लीवर खराब होने लगता है लीवर में बहुत सारी समस्याएं शराब के सेवन से होने लगती है और फैटी लीवर की समस्या भी हो जाती है यह औस दी लीवर की इन सभी समस्याओं पर अपना काम करती है यह दवाई शराब पेने के एक्छा को भी कम करती है साथ ही शराप के कारण शरीर में जो भी समस्याएं उत्पन्ने हुई है वो उनको खत्म करती है सराप के कुछ हानिकारक प्रभाव को समझा देता हूँ जैसे शरीर का लर्खराना, चक्कर आना, जी मिचलाना, स्प्लीन अर्थात तिली और लीवर की खराबी के कारण बाचन तंत्र में खराबी हो जाती है तनाव का बरना अर्थात डिक्ट्रेशन, कमजोडी और चकर आने के कारण चलने में समस्या होती है साथ में सराप पीने के कारण गठिया के समस्या भी हो जाती है यदि आपको यह सब समस्या है और साथ ही आप सराग बहुत जादा पीने लगे हैं और बहुत कोशिसों के बावजूद छूट नहीं रहा है तो आपको क्वेर्कस ग्लेंडियम इस्पिरिटेस का सेवन करना चाहिए दवा लेने की विधी को समझा देता हूँ क्वेर्कस ग्लेंडियम इस्पिरिटेस का सेवन आपको दिन में तीन बार करना है आदा कप पानी में इसकी दस बूंद डालनी है और पीना है इसका सेवन आपको तीन से चार महने तक लगातार करना है ताकि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट प्राप्थ हो तिल्ली के समस्या के साथ सराप का सेवन करते हैं तो यह समझ लेजिए अगर आपकी तिल्ली के समस्या है वो बढ़ी हुई है साथ में आप सराभी पीते हैं जिसे से तिल्ली और भी अधिक समस्या उत्पन्ने हो रही है तिल्ली में और साथ में आप Quercus glandium 30 potency, जो की dilution में है, उसकी दो भूंद रात में सोने से पहले भी जीप पर टपका लें, आपको बहुत अच्छा result मिलेगा. साथ में आप Sulfur 200 potency की दो भूंद हर रभी बार, आप किसी दिन भी टाय कर सकते हैं, अर्था की हफ़ते में सिर्फ एक बा लेना है, तो मैं जैसे बता रहा हूँ कि हर रभी बार के हर रभी बार, आप Sulfur 200 potency की दवा का भी लीजिए, आपको सराप के सरीर पे होने वाले जो 200 potency, जो की हफ़ते में सिर्फ एक बार दो भूंद, जैसे की रभी बार को लिए, तो अगले रभी बार को दो भूंद, इसका जीप पर टपका लें, साथ में रोज है, क्वेर्केस ग्लैंडियम 30 potency का आपको दो भूंद जीप पर टपकाना है, और क्वेर्केस ग्लैंडिय सकते हैं, अगर आप सराप छोड़ना चाते हैं, तो आप निसंकोस दवा का सिवन करें, आशा है, आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, अगर समझने में परिसानी आ रही हो, या आप ट्रेटमेंट करवाना चाते हैं, या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना च चाते हैं, तो मेरे वाट्सप नंबर 900-624-2658 पर भी आप हमसे संपर कर सकते हैं, दवा आपको किसी भी होमेपैथिक सौक पर मिल जाएगा, दो दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैब दे, खाना खाने के आदे गंटे पहले या आदे गंटे बाद ही दवा ले, अन्यवाद